हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बहुलक के बारे में बात करने जा रहे हैं और बहुलक का अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। और इसके बाद किसी भी प्रकार का अगर बहुलक आ जाए हमारे सामने तो उसे बस देखते ही बना सकते हैं। चलिए इसे शुरू करते हैं। पहला यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित प्रेक्षणों का बहुलक ज्ञात करें। ठीक है, इस प्रकार से हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है। चलिए इसे हम लोग पहले दो नियम से बना लेंगे। बहुलक निकालने का तरीका अलग-अलग है, तो आज हम इसमें दो नियम बताएंगे और दो नियम में जो भी बढ़िया लगे दोस्तों वो आप लोग का यूज करना है। चलिए तो आगे बढ़ते, जैसे यहाँ पर लिखा निम्नलिखित प्रश्नों का बहुलक ज्ञात करें, तो पहले ये जानेंगे कि बहुलक होता क्या है। तो सिंपल फंडा में है कि बहुलक अगर किसी दी हुई आंकड़ा में, किसी दी हुई आंकड़ा में जो संख्या बार बार यानी बहुत ज़्यादा अधिक बार आया हुआ है तो उसे हम बोलते हैं बहुलक, यानी जिसकी संख्या सबसे अधिक हो उसे बहुलक कहा जाता है। ये समझ में आ गया होगा कि किसी भी आंकड़ा में या कोई भी डाटा में जो संख्या सबसे अधिक बार आया हो उसे क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं। चलिए तो यहाँ पर देख के भी बता सकते हैं कि देखिए इस आंकड़ा में हम लोग देखेंगे कि कौन अधिक बार आया हुआ है। ठीक है, तो जैसे दो, दो कितना है, दो बार है, तीन, एक दो तीन चार बार है, चार एक बार है, पाँच एक बार है, एक एक बार है। ठीक, तो इसमें सबसे अधिक बार कौन आया, तो तीन आया, तो इसका आंसर लिख सकते हैं बहुलक बराबर तीन, आंसर हो गया। ठीक, या फिर इसे इस प्रकार से भी बना सकते हैं। चलिए तो इसे बनाते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, बहुलक बनाने के लिए सिंपल इस प्रकार से तीन लाइन खींच लेना है। ठीक, तीन लाइन खींचने के बाद यहाँ लिखना है बहुलक। बहुलक नहीं लिखेंगे तो यहाँ केवल संख्या भी लिख सकते हैं, केवल संख्या। फिर यहाँ वर्ग चिन्ह लिखेंगे, वर्ग चिन्ह लिख दिए और यहाँ बारंबारता लिख देंगे। ठीक, इस प्रकार से लिख लिए। अब यहाँ पर देखिए ये जो संख्या दिया हुआ है इसे हम यहाँ पर लिखेंगे एक दो तीन चार पाँच, इस प्रकार से ये संख्या एक दो तीन चार और पाँच, इस प्रकार से। अब देखना है कि एक कितना बार है, एक जो है एक बार है। ठीक, दो कितना बार है, दो देखिए एक यहाँ है और एक यहाँ है, इस प्रकार से वर्ग चिन्ह में लिखना है दोस्तों। फिर देखिए तीन, तीन एक, फिर एक, फिर एक और फिर एक, इस प्रकार से मिल गया। चलिए आगे चार, चार एक और है नहीं है, पाँच एक। अब इसे काउंट कर लेते हैं, ये एक बार है, ये एक दो, ये एक दो तीन चार, ये एक, ये एक, इस प्रकार से। अब देखना इसमें सबसे अधिक बार कौन आया, तो चार है, सबसे अधिक बार है ना चार। तीन जो है चार बार आया, तो यहाँ लिखेंगे बहुलक बराबर सबसे अधिक बार तीन आया, इसलिए तीन आंसर। क्लियर। अब यहाँ पर इसी प्रकार से इसे भी बना सकते हैं। तो देखिए इसमें सबसे अधिक बार कौन आया, सात आया, तो यहाँ लिख सकते हैं बहुलक बराबर सात। आप इस प्रकार से आंकड़ा यहाँ पर जो बारंबारता होती है, वर्ग अंतराल होती है, वो बना लेंगे। ठीक है, चलिए आशा करते हैं कि इस प्रकार का बहुलक आप निकाल लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, देख पा रहे हैं कि x के किस मान के लिए निम्न निम्नांकित आंकड़ों का बहुलक नौ है। देखिए यहाँ पर ध्यान देना है कि क्वेश्चन में ही आंसर छिपा हुआ रहता है। इस प्रकार से जिस प्रकार से भी इसका दो टाइप से क्वेश्चन है, दोनों देख लेंगे कि यहाँ x के किस मान के लिए निम्न, निम्नांकित आंकड़ों का बहुलक नौ है। तो क्वेश्चन में ही आंसर छिपा हुआ है, जितना यहाँ दिया हुआ रहेगा बहुलक का वही आंसर होता है, ये ध्यान देना। जैसे यहाँ पर देखिए, अगर इस प्रकार से हम आंकड़ा बनाते हैं तो यहाँ पर पाँच कितना बार है, एक बार है, पाँच एक बार है, आठ एक दो तीन बार है, ठीक, आठ तीन बार, नौ एक दो तीन बार है, ठीक, उसी प्रकार से तीन एक बार है, और उसके बाद देखें तो सात जो है वो एक बार है। इस प्रकार से सभी को काउंट कर लेंगे उस प्रकार से। अब यहाँ पर उतना नहीं किया जाना चाहिए, तो यहाँ लिखेंगे इसलिए x का मान निकालना है जहाँ बहुलक क्या दिया हुआ है, नौ दिया हुआ है ना, बहुलक नौ दिया हुआ है, ये बहुलक ही बोला है, बोला x के किस मान के लिए निम्नांकित आंकड़ों का बहुलक नौ है, तो x का जब हम यहाँ नौ बनाएंगे तभी ना, देखिए यहाँ पर आठ भी तीन बार है, नौ भी तीन बार है, बहुलक बोला है नौ आना है, तो नौ को ज़्यादा करेंगे, तो नौ को ज़्यादा करने के लिए देखिए इसे एक नौ और बढ़ाना पड़ेगा कि नहीं, जब एक नौ और बढ़ाएंगे तो x का मान क्या आएगा, नौ आएगा, तभी ना बहुलक नौ कहलाएगा। तो यहाँ x का वैल्यू जो है वो नौ निकल गया, इस प्रकार से ये आंसर हो गया, इतना लिख देना है। चलिए इस प्रकार से अगले क्वेश्चन को करा देते हैं। यहाँ देखिए हमारे पास अगला क्वेश्चन है कि k के किस मान के लिए निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक सात है। आप इस क्वेश्चन को देख के आंसर बता देंगे कि क्या है, सात है। तो यहाँ पर देखिए तो बहुलक तो सात बनाना यानी अधिक संख्या में क्या बनाना है, सात बनाना है। तो देखिए यहाँ सात एक दो तीन बार है, तो k के जगह पे हम क्या लिखेंगे, सात लिखेंगे, तभी तो अधिक बार सात हो जाएगा। तो k का मान क्या हो जाएगा, k is equal to what, इसलिए बहुलक इज इक्वल टू यहाँ लिखेंगे दिया है, इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, दिया है बहुलक सात जहां k बराबर सात, आंसर ये हो गया इसका आंसर, बस इतना ही था। चलिए आगे बढ़ते इस प्रकार के बहुलक में, वो तो सिंपल में था।
अब इस प्रकार के बहुलक को देखने के लिए बहुत ही सिंपल काम करना है और तो बहुलक निकालना है हम लोग को। अब ये इस प्रकार से क्वेश्चन का कि निम्नलिखित वितरण में बहुलक निकाले। दोस्तों बत, बता चुके हैं कि बहुलक में पहले बड़ी संख्या को देखा जाता है, ठीक, कि कौन अधिक बार आया हुआ है। चलिए उसमें करने से पहले इस बारंबारता को पहले कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ इस प्रकार से दिया जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास और इसका बारंबारता इस प्रकार से दिया गया है, ठीक है। जब इस प्रकार से दिया गया है तो क्या करेंगे, सिंपल आ, सिंपल करेंगे कि इन सभी को पहले टोटल कर लेंगे। टोटल करें या ना करें इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टोटल कर लेते हैं। तो यहाँ टोटल करने के लिए चलिए इसे जोड़ लेते हैं। आठ दो दस के जीरो, आठ दो दस, दस छः सोलह, सोलह और पाँच इक्कीस, इक्कीस और जो सात है वो हो जाएगा अट्ठाईस, हाथ में दो, दो एक तीन और एक ही चार, ये अड़तालीस है, ठीक। चलिए अब हमें करना क्या, सबसे बड़ी संख्या देखना पड़ता है। तो जो सबसे बड़ी संख्या होता है, यानी अब एक चीज़ और लिखते हैं यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा कि बहुलक का जो फॉर्मूला होता है, जब इस प्रकार से बारंबारता करके देगा तो इसका फॉर्मूला जो होता है नीचे लिख लेते हैं, L plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two into H, ये होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमारे पास है। अब देखिए इसमें देखना है सबसे बड़ी संख्या कौन है, तो सबसे बड़ी संख्या ये है, तो इसे एफ वन मान लेंगे, इसके ऊपर वाले को एफ जीरो और इसके नीचे वाले को एफ टू मान लेंगे, इस प्रकार से मान लिए। और जो एफ वन मानेंगे उसके सीधा वाले को एल माना जाता है। क्लियर दोस्तों, इस प्रकार से मान लिए। और जो एच बचा, यहाँ देखिए फॉर्मूला में एच जो है, तो एच इसके बीच का डिफरेंट होता है, तीस और चालीस के बीच में कितना का डिफरेंट है, दस का डिफरेंट है, तो वो हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर सिंपल लिख लेते हैं, क्या लिख लेते हैं कि एल बराबर तीस है, एच बराबर दस है, एफ वन बराबर पंद्रह है, एफ टू बराबर सात है और एफ जीरो बराबर छः है। ठीक, इस प्रकार से अब इस फॉर्मूला पर पुट करेंगे और बनाते चलेंगे। चलिए यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप देखना है कि एल जो है वो तीस है, ठीक, तो एल के जगह पे क्या लिखेंगे, तीस लिखेंगे, और प्लस एफ वन जो है वो देखिए यहाँ पर क्या है, एफ वन पंद्रह है माइनस एफ जीरो कितना है, छः है, उसके बाद टू एफ वन, तो एफ वन पंद्रह है और गुना में दो है, तो यहाँ देखिए इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। फिर माइनस एफ जीरो छः माइनस एफ टू जो है वो सात है और गुना में एच दस मिल गया, ठीक, इस प्रकार से। अब चलिए आगे बढ़ते हैं।
तीस प्लस पंद्रह में से छः गया तो नौ बचेगा, उसके बाद पंद्रह दूनी तीस, ये हो जाएगा तीस और माइनस माइनस प्लस तो सात और छः तेरह, तो माइनस तेरह, इससे माइनस कर लेते हैं तो यहाँ से आ जाएगा सात और यहाँ से आ जाएगा एक, सत्रह, तो सत्रह हो गया और गुना में मिल गया दस। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। तीस प्लस सत्रह से तो ये कटेगा नहीं तो ये दस है, से नौ में गुना हो जाएगा तो नब्बे बटे में सत्रह बचेगा और ये ब्रैकेट बंद। अब इसे भागा देते हैं, सत्रह बटे नब्बे, यानी इस प्रकार से सत्रह पचे पचासी कट गया, पाँच बचेगा तो पॉइंट जीरो और हो जाएगा इधर सत्रह तिया इक्यावन होता है, सत्रह दूनी चौंतीस कटेगा नहीं तो यहाँ छः और एक सोलह बच गया। इस प्रकार से ये बढ़ते जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर इसे बढ़ा करके पाँच दशमलव तीन भी ले सकते हैं। ठीक, संख्या बढ़ते जा रहा है तो इसे एक बढ़ाकर ले लिया जाता है, तो तीस प्लस तीन और यानी पाँच दशमलव तीन लिख लेते हैं। ठीक, अब इसे जब जोड़ेंगे तो पैंतीस दशमलव तीन मिल जाएगा, जो कि इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये इस प्रकार से कंप्लीट हो गया। चलिए आगे और बहुलक कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो है बहुलक, यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोग कि 225 विद्युतीय उपकरणों के जीवन काल घंटों में की जानकारी निम्नलिखित है। इस प्रकार से दिया हुआ है कि जीरो से बीस का जीवन काल जो है उसका बारंबारता घंटा में अगर दस का है तो जीरो से बीस में, पच्चीस का अगर देखें तो इसका घंटा है बीस से चालीस में। इस प्रकार से विद्युत उपकरण का जीवन काल बताया गया है। ठीक, तो इसको भी क्या करेंगे, सिंपल रूप में ऐसे लिख लेंगे। जिस प्रकार से इसे लिखे दोस्तों, इसको इस प्रकार के आंकड़ा में दिया हुआ था, इस प्रकार से लिखे, उसी प्रकार से इसे भी लिख लेंगे। अगर नहीं भी लिखे तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट यहाँ हम लोग फॉर्मूला बैठा सकते हैं। लिख सकते हैं बहुलक बराबर L plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two into H, जहाँ पर L बराबर हमें मिल जाएगा। देखिए अब इसमें बीच का ढूंढना है, दो चार छः, तो इसमें बीच का तो कुछ मिलेगा नहीं, बीच का कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा। जब बीच का कुछ नहीं मिलेगा तो सबसे बड़ा इसमें ढूंढना है। क्या ढूंढना है? सबसे बड़ा। देखिए दस, पैंतीस, बावन, इकसठ, अड़तीस और उनतीस में सबसे बड़ा कौन मिल गया? ये मिल गया। तो ये हो जाएगा एफ वन। अब एफ वन ये हो जाएगा तो ये हो जाएगा एफ जीरो और ये हो जाएगा एफ टू, और इसके बीच का क्या हो जाएगा, ये सीधा एल हो जाएगा, ठीक है ना। इसे अगर इस प्रकार से लिखेंगे तो ये ऊपर जाएगा, ये नीचे आएगा ना इस प्रकार से, तो एफ वन तो एफ जीरो और एफ टू इस प्रकार से। अब देखिए एल जो हमें मिल गया साठ मिल गया, एफ वन जो है सो मिल गया इकसठ, एफ जीरो मिल गया है बावन और एफ दो जो है सो मिल गया अड़तीस और एच जो है वो मिल गया, इसका बीच का डिफरेंट कितना है बीस है, ठीक है। इस प्रकार से मिल गया। अब इस फॉर्मूला पर हमें पुट करना है, चलिए इसे पुट कर लेते हैं। तो एल हो जाएगा साठ प्लस एफ वन है इकसठ माइनस एफ जीरो है बावन और ये है दो गुना इकसठ फिर माइनस बावन और माइनस अड़तीस और यहाँ गुना में हो जाएगा बीस एच के जगह पर। चलिए आगे इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ हो जाएगा साठ प्लस साठ और प्लस हो गया इकसठ में बावन जाएगा तो नौ हो गया, नौ होने के बाद इकसठ को दो से गुना करेंगे तो छः दूनी दो का दो और छः दूनी बारह, एक सौ बाईस माइनस ये माइनस माइनस प्लस है, ठीक, तो माइनस माइनस प्लस है तो इसे क्या कर लेंगे हम, जोड़ लेते हैं फिर इसमें घटा देंगे। तो यहाँ देखिए माइनस बावन और माइनस अड़तीस प्लस हो जाता दस आठ एक नौ नब्बे, यानी माइनस नब्बे को एक सौ बाईस में घटा देंगे तो जीरो बारह में से ये क्या बत्तीस, यानी कि यहाँ पर चलिए आएगा पहले माइनस में नब्बे और गुना बीस, ठीक। आगे है साठ प्लस नौ और यहाँ पर आ जाएगा बत्तीस और गुना में है बीस, ठीक, इस प्रकार से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो साठ प्लस बत्तीस और बीस को काट लेते हैं, दो से कट जाएगा, है ना, दो से कट जाएगा तो इसे काट देते हैं, सोलह आ जाएगा और यहाँ दस आ जाएगा, फिर दो से आठ आ जाएगा और यहाँ पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो नौ पचे पैंतालीस और नीचे आठ, ये आ गया। अब यहाँ आगे है साठ प्लस आठ को पैंतालीस से भागा देना है, आठ को पैंतालीस से भागा देना है, रफ हम यहाँ साथ में कर दे रहे हैं, आठ छक बयालीस है ना, आठ पच्चे चालीस होता है ना, आठ पच्चे आठ छक अड़तालीस होता है, इसलिए आठ पच्चे चालीस बच गया पाँच, फिर पॉइंट जीरो, आठ छक अड़तालीस कट गया जीरो, फिर पॉइंट के बदले जीरो हो जाएगा, फिर आठ दूनी सोलह, ये हो गया आठ पच्चे चालीस, पाँच बार में, तो इस प्रकार से आ जाएगा पाँच दशमलव छः दो पाँच, इस प्रकार से आएगा। अब इसे क्या करेंगे, जोड़ेंगे तो साठ और पाँच हो जाएगा पैंसठ पॉइंट छः दो पाँच, इसका आंसर हो जाएगा। अब हम जो हम लोग हैं वो फोर नंबर क्वेश्चन को कर लेते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करें। यहाँ पर दिया परिवार, परिवारों की संख्या, तो बहुलक में बस ध्यान ही देना कि सबसे बड़ी संख्या को पहले चुनना है और फॉर्मूला के आधार पर उसे बैठा लेना है। तो फॉर्मूला हमारे पास, फिर से यहाँ फॉर्मूला लिख लेते हैं। चलिए देखिए, बहुलक बराबर L plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two into H, ये है, यही है ना। तो चलिए सबसे बड़ी इसमें ये तो एफ वन, इसके ऊपर लिखना है एफ जीरो। देखिए गिनती अगर हम लोग लिखते हैं जीरो एक दो तीन चार इस तरह से लिखते हैं कि नहीं, तो अगर एफ वन यहाँ है तो एफ जीरो यहाँ, एफ टू नीचे, इस प्रकार से ऊपर नीचे, तो एफ वन यहाँ तो एफ जीरो यहाँ और एफ टू यहाँ, और जो एफ वन होता है उसके सीधा का क्या मानेंगे, एल मानेंगे, और इसके बीच का जो होता है वो एच मानते हैं। तो ये हो जाएगा। चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं जो जो है, तो एल जो है वो हमें मिला है यहाँ से तीन, एच जो है इसके बीच का डिफरेंट जो है यानी इसमें से इसमें से को माइनस करना है तो दो मिल जाएगा। एफ वन जो है वो आठ मिल गया, एफ जीरो जो है वो सात मिल गया और एफ टू जो है वो दो मिल गया। ठीक इस प्रकार से यहाँ लिख चुके हैं। चलिए अब इसको पुट करते हैं। तो एल यानी कि तीन प्लस एफ वन आठ माइनस एफ जीरो सात बटे टू एफ वन, तो टू एफ वन यानी आठ दूनी सोलह, इसे यहीं पर इंटू कर लेते हैं, माइनस एफ जीरो सात माइनस एफ टू दो और गुना दो, एच भी है दो। ठीक, चलिए ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए तीन प्लस आठ में से सात गया तो एक, अब यहाँ देखिए सोलह है और सात दो नौ, नौ को जब सोलह में माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, आ, सात आ जाएगा, है ना, और इधर इंटू में दो है। चलिए आगे तीन प्लस ये तो इसमें गुना हो जाएगा दो बटे सात बनेगा इस प्रकार से। चलिए अब इसे क्या करते हैं, भागा देते हैं। तो इसे इस प्रकार से भागा देंगे, सात को यहाँ दो को यहाँ, जीरो दशमलव बैठाएंगे जीरो हो जाएगा। ठीक, दो सत्ती चौदह बच गया छः, पॉइंट के बदले जीरो, सत्ती अट्ठी छप्पन कट गया चार, इस प्रकार से आ जाएगा। तो चलिए दो संख्या तक बढ़े, तीन प्लस जीरो दशमलव दो आठ, अब इसे जब ऐड करेंगे तो तीन दशमलव दो आठ आ जाएगा और ये हमारा आंसर। इस प्रकार से बहुलक को कंप्लीट किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन को कर लेते हैं। ये क्वेश्चन बस थोड़ा सा आप लोग को ध्यान देना है, बाकी सिंपल है, सिंपल ही सिंपल है, ठीक है ना। तो यहाँ बोला निम्नलिखित बटन का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो यहाँ हमें बहुलक ज्ञात करना है और बहुलक ज्ञात करने के लिए यहाँ पर दिया छः से दस, दस तो फिर ग्यारह से पंद्रह, फिर सोलह से बीस, इक्कीस से पच्चीस, एक एक बढ़ बढ़ के है इसमें। बाकी जो डिफरेंट है इन दोनों का अंतराल जो है वो चार चार का अंतराल है, लेकिन ये बढ़ते जा रहे हैं। तो जब भी इस प्रकार का केस का क्वेश्चन रहे, जैसे छः से दस है, दस से यहाँ चौदह होना चाहिए और चौदह से फिर यहाँ अठारह होना चाहिए था, तो इस प्रकार से नहीं है, ये अलग बढ़ते जा रहा है। जब इस प्रकार का क्वेश्चन रहेगा तो बहुत ही सिंपल तरीका से इसे क्या करना है, इसे थोड़ा सा नज़दीकी करना है। नज़दीक करने का मतलब एक जैसा में करने का कोशिश करना है। तो एक जैसा करने के लिए क्या करना है, जब भी यहाँ देखना है कि ये अगर चार का डिफरेंट है तो आगे अगर हम इसका सॉल्यूशन करें तो पाँच का डिफरेंट हो जाएगा। अगर छः का यहाँ डिफरेंट होता तो आगे अगर इसका करते तो सात का डिफरेंट होता। बस यही एक, यहाँ चार है तो आगे डिफरेंट पाँच बन जाएगा, अगर पाँच रहता तो छः हो जाता, अगर छः है तो सात बन जाता। डिफरेंट जो है सो थोड़ा सा चेंज होता। अब चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इसे इसी प्रकार से लिखेंगे यहाँ पर वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, फिर यहाँ लिखेंगे बारंबारता, बारंबारता। ये लिख लेने के बाद यहाँ देखेंगे दोस्तों छः से दस है तो इसमें 0.5 माइनस करना है। कितना माइनस करना है, 0.5 इसमें माइनस करना है, इसमें 0.5 ऐड कर देना है, जोड़ देना है। तो हो जाएगा 5.5 और माइनस दस पॉइंट पाँच, ये हो जाएगा। अब देखिए यहाँ का डिफरेंट जो है पाँच हो गया, डिफरेंट जो है पाँच हो गया, माइनस करेंगे तो यहाँ भी चार था, यहाँ का पाँच हो गया। अब यहाँ ग्यारह और पंद्रह है तो यहाँ लिखेंगे दस पॉइंट पाँच माइनस पंद्रह पॉइंट पाँच। अब देखिए यहाँ पर हो गया, सिंपल आते जा रहा है। उसी प्रकार से आगे बढ़ाएंगे तो पंद्रह पॉइंट पाँच माइनस बीस पॉइंट पाँच, आगे हो जाएगा बीस पॉइंट पाँच माइनस पच्चीस पॉइंट पाँच, आगे हो जाएगा पच्चीस पॉइंट पाँच माइनस तीस पॉइंट पाँच। जीरो पॉइंट पाँच इधर माइनस करना था और इधर जीरो पॉइंट पाँच ऐड करना था, बस सिंपल उसी प्रकार से कर दिए। नीचे का जो बारंबारता रहेगा उसी प्रकार से लिख देना है, तो यहाँ उसी प्रकार से लिख दे रहे हैं। ये देखिए ये इस प्रकार से लिखा गया। अब यहाँ इसको कुल करे या ना करे उससे कोई दिक्कत नहीं, तो कुल कर देते हैं। तो तीन दो पाँच और पाँच दस, दस और पाँच पंद्रह, डेढ़ सौ है, तो कुल करे या ना करे इससे कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इसमें से देखना है बीच का कोई बन रहा है क्या, तो बीच का पचास बन रहा है तो इसे एफ वन मान लेंगे, इसके ऊपर एफ जीरो, इसके नीचे एफ टू, और इधर हो जाएगा एल, और बीच का डिफरेंट जो है सो पाँच है, जो एच हमें मिल जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं। तो लिखने का मतलब हो गया कि एल बराबर पंद्रह पॉइंट पाँच, एच बराबर पाँच, एफ वन जो है वो पचास मिल चुका है, एफ जीरो जो है वो तीस मिल चुका है और एफ टू जो है वो चालीस मिल चुका है। ठीक है, चलिए अब निकालेंगे यहाँ बहुलक बराबर L plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two.
ये हो गया और इंटू एच। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने का मतलब एल जो है पंद्रह पॉइंट पाँच प्लस एफ वन जो है वो पचास माइनस एफ टू जो है सो तीस है। एफ वन पचास और टू से इसको अगर इंटू करते हैं डायरेक्ट यहाँ सौ लिख लेते हैं, माइनस एफ जीरो है तीस और माइनस एफ टू है चालीस इंटू एच। रुकिए रुकिए रुकिए, यहाँ आगे देखिए, है ना, इतना तो हो गया। तो एच की जगह पे चालीस है तो दोस्तों एच क्या है हमारे पास पाँच है, तो यहाँ पाँच लिख लेंगे, ठीक है ना। तो इतना हो जाने के बाद अब इसे कैलकुलेशन ही सिंपल कैलकुलेशन करते जाना है। पंद्रह पॉइंट पाँच इसी प्रकार से पचास में बीस गया, तीस गया तो बीस बचेगा। उसके बाद सौ में तीस, सत्तर, सत्तर में चालीस तो तीस और गुना में पाँच, ये हो गया। आगे क्या करना है, यहाँ से यहाँ कट गया है ना। अब बचा क्या पंद्रह पॉइंट पाँच प्लस इसे गुना कर काटेगा नहीं तो पाँच दूनी दस और बटे में तीन मिल गया। अब देखिए तीन को दस से पहले भागा करेंगे क्योंकि ब्रैकेट का काम किया जाता है पहले, तो तीन तिया नौ कट गया एक पॉइंट जीरो, तो तीन तिया नौ कट गया एक, फिर जीरो, तीन तिया नौ, इस प्रकार से कम से कम दो तीन अंक तक बढ़ते जाना पॉइंट के बाद, तो इतना ही बढ़ेंगे। चलिए यहाँ पर आ गया पंद्रह पॉइंट पाँच प्लस तीन पॉइंट तीन तीन तीन, इस प्रकार से। अब इसे जब जोड़ देंगे तो हो जाएगा पंद्रह तीन अठारह पॉइंट पाँच तीन आठ और तीन का तीन, ये हो जाएगा इसका आंसर। आशा करते हैं कि इस प्रकार से आप लोगों को पूरा ये बहुलक समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अगर किसी भी प्रकार से क्वेश्चन अगर आप लोगों को पूछना है किसी भी क्लास का हो तो आप हमें कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। कमेंट में आप हमारा व्हाट्सअप नंबर भी लिख सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है हमारा nine eight five two five four five three nine eight, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर भी आप क्वेश्चन को सेंड कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।